नमस्ते बच्चों, Hindi कक्षा में आपका स्वागत है। ग्रेड दो। प्यारे छात्रों, नमस्ते। आज के पाठ का शीर्षक है दूध। आज के उद्देश्य इस प्रकार है। पहला, छात्रों को दूध से परिचित कराना। दूसरा, द अक्षर से बने शब्दों से अवगत कराना। तीसरा, विभक्ति से का प्रयोग बताना। चलिए छात्रों, हम आज की कक्षा को शुरू करते हैं। छात्रों, पहले हम कुछ वाक्य पठन करेंगे। पुस्तक हाथ में लीजिए, खोलिए पाठ दूध। चलिए पढ़ेंगे। गिलास में दूध है। गिलास में गाय का दूध है। अजय दूध पीता है। अजय गरम दूध पीता है। अगला वाक्य पढ़ें। दूध से दही बनता है। चित्र में देखिए, हम दूध से दही बनाते हैं। आपको दही खाना पसंद है ना? अगला वाक्य, सुधा दही लाती है। चित्र में देखिए, सुधा दही ला रही है।
अगला वाक्य, वह दादी को दही देती है। वह किसको दही देती है? दादी को। पढ़िए, वह दादी को दही देती है। चलिए एक बार फिर से इन तीनों वाक्यों को पढ़ेंगे। आप भी साथ साथ पढ़िएगा। दूध से दही बनता है। सुधा दही लाती है। वह दादी को दही देती है। चलिए अब हम अक्षरी करेंगे। चित्र में देखिए क्या है। हाँ, दूध। अक्षरी कीजिए। द उ दू ध बनता है दूध। आपको रोज दूध पीना चाहिए। चलिए देखें द अक्षर को कैसे लिखेंगे। ध्यान से देखिए। अब चलिए हम द के साथ मात्राएँ जोड़ें। द में जोड़ें आ तो बनता है दा। दा से दादाजी। द में जोड़ें छोटी ई तो बनता है दी। द ई दी। दी से दीवाल। द में जोड़ें बड़ी ई तो बनता है दी। द ई दी। दी से दीपक।
द में जोड़े छोटा उ तो बनता है दू। द उ दू। दू से दुकान। द में जोड़े बड़ा उ तो बनता है दू। द उ दू। दू से दूध। द में जोड़े ए तो बनता है दे। द ए दे। दे से देखना। द में जोड़े ऐ तो बनता है दई। द ऐ दई। दई से दैनिक। दैनिक का मतलब जो हम रोज करते हैं। द में जोड़े ओ तो बनता है दो। द ओ दो। दो से दोस्त। द में जोड़े औ तो बनता है दौ। द औ दौ। दौ से दौड़। द में जोड़े अंग तो बनता है दंग। दंग से शब्द बनता है दंड, मतलब पनिशमेंट। अब चलिए छात्रों, द से बनने वाले कुछ शब्द सीखें। द से दूध, द से दही, द से दादाजी, द से दादी जी।
द से दीदी। द से चाँद। द से बादाम। द से दस। द से दिन। द से दो। द से दरवाजा। द से दांत। द से दाल। द से दवा। अब चलिए छात्रों, एक बार फिर से द से बनने वाले शब्द देखें। द से दूध, द से दही, द से दादाजी, द से दादी जी, द से दादी, द से चाँद, द से बादाम, द से दस, द से दिन, द से दो, द से दरवाजा, द से दवा, द से दांत, द से दाल।
अब चलिए छात्रों, द अक्षर से बने शब्दों का एक वाक्य पढ़ें। दीदी दादी जी और दादाजी को दही देती है। अब चलिए छात्रों, हम से कारक पर कुछ अभ्यास कार्य करेंगे। आपको याद है हम से का प्रयोग कब करते हैं? जब हम किसी चीज का प्रयोग करते हैं तब हम से का प्रयोग करते हैं, जैसे कि उमा कलम से लिखती है, लता चम्मच से खाती है। चलिए इसी तरह कुछ और उदाहरण देखें। छात्रों, बताइए तो दूध से क्या बनता है? चलिए देखें। दूध से दही बनता है। दूध से मिठाइयाँ बनती है। दूध से रसमलाई बनती है।
दूध से घी बनता है। दूध से पनीर बनता है। दूध से खीर बनती है। छात्रों, आज की कक्षा में हमने क्या सीखा? हाँ, हमने द से बनने वाले कुछ शब्द सीखे। उसके बाद हमने से कारक पर भी अभ्यास किया। अब चलिए इसी पर हम कुछ अभ्यास कार्य करें। पहला चलिए देखें अभ्यास कार्य एक। पुस्तक खोलिए पृष्ठ छप्पन, पेज फिफ्टी सिक्स, नंबर दो। ध्यान से देखो और लिखो। याद है आपको पिछली बार हमने य अक्षर को लिख दिया था। आज हम द अक्षर को लिखेंगे। चलिए आपको कुछ समय दे रही हूँ, द अक्षर को लिखिए। बहुत अच्छा, आप लोगों ने अच्छी तरह से द अक्षर को लिख दिया है। अब चलिए अभ्यास कार्य दो करें। इसी पृष्ठ में देखिए, नीचे नंबर दो ग, पढ़ो और लिखो। पहला लाइन ए हमने लिख दिया था, आपको याद है? य, य ए।
ये लड़के हैं। अब चलिए आज हम इन वाक्यों को लिखेंगे। ओ द द ओ दो। टोकरी में दो सेब हैं। आपको इस वाक्य को लिखना है। चलिए मैं आपको कुछ समय दे रही हूँ। चलिए सुधारते हैं। यहाँ पर क्या लिखना है? ओ। यहाँ पर आप तीन बार ओ लिखिए। उसके बाद द से दो लिखिए, दो दो दो। उसके बाद नीचे टोकरी में दो सेब है। ठीक बच्चों, आज की सीख। दूध पीने से दांत मजबूत बनते हैं, इसीलिए आपको सुबह और रात को सोने से पहले दूध पीना चाहिए। धन्यवाद। आज की कक्षा यही समाप्त होती है।
धन्यवाद, फिर मिलेंगे।